Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए करंट अफेयर्स जनरल अवेयरनेस 2018 के टॉप 25 क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए आप इस वीडियो में हमारे साथ अंत तक जरूर बने रहिए। इसके अलावा दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको डेली एग्जाम से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहे। चलिए फिर दोस्तों फटाफट स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, दिसंबर 2018 में विधानसभा चुनाव के बाद मिजोरम के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जोरमथंगा। ठीक है, देखिए दोस्तों आपको बता दें कि मिजोरम में जोरमथंगा के अध्यक्षता में मिजो नेशनल फ्रंट की नई सरकार 15 दिसंबर को शपथ लेगी। देखिए दोस्तों यहाँ पे बता दें कि 40 सीटों वाली मिजोरम विधानसभा में मिजो नेशनल फ्रंट ने 26 सीटें जीती हैं, जबकि सत्तारूढ़ कांग्रेस को 5 सीटें मिली हैं। तो यहाँ पे आपको कुछ फैक्ट बता देते हैं। मिजोरम की राजधानी क्या है? आइजॉल है। मिजोरम के वर्तमान गवर्नर कौन है? के राजशेखरन। टोटल यहाँ पे 40 विधानसभा की सीटें थी, यह आपको याद रखना है। साथ ही साथ ये भी याद रखना है कि इनकी पार्टी का नाम क्या है, जोरमथंगा की, मिजो नेशनल फ्रंट। ठीक है, मिजो नेशनल फ्रंट से हैं ये, और टोटल 26 सीटें जीती है और कांग्रेस ने 5 सीटें जीती हैं। तो दोस्तों अभी आपको पता ही होगा कि हाल ही में 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए हैं। 5 राज्य कौन कौन से याद रखिएगा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, मिजोरम और तेलंगाना। ठीक है, तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। और दोस्तों मिजोरम में लोकसभा की एक सीट है तथा राज्यसभा की एक सीट है। तो अभी हाल ही में दिसंबर 2018 में विधानसभा चुनाव के बाद मिजोरम के नए मुख्यमंत्री कौन बनेंगे? ये बनेंगे जोरमथंगा। और ये इससे पहले कौन थे? ललथन हावला थे। ठीक है, ऑप्शन ए ललथन हावला थे इससे पहले, अब नए बन जाएंगे जोरमथंगा। ठीक है, और राज्यपाल याद रखिएगा के राजशेखरन। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, आगामी एग्जाम से जरूर पूछा जाएगा। और दोस्तों आप हमारे साथ सॉल्व भी करते चलिए, ठीक है, और एक एक क्वेश्चन, और लास्ट में आपको अपना आंसर कमेंट बॉक्स में स्कोर अपना सबमिट जरूर करिएगा। क्वेश्चन दूसरा दोस्तों, 13 दिसंबर 2018 को तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? दोस्तों तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री ये बन गए हैं कलवंकुत्तला चंद्रशेखर राव, यानी के चंद्रशेखर राव लगातार दूसरी बार बन गए हैं। ठीक है, देखिए दोस्तों आपको बता दें तेलंगाना राष्ट्र समिति के प्रमुख के चंद्रशेखर राव 13 दिसंबर को मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली इन्होंने। और ये तेलंगाना राष्ट्र समिति का दोस्तों ये लगातार दूसरा कार्यकाल होगा। और यहाँ के राज्यपाल कौन है दोस्तों तेलंगाना के वर्तमान में? ई एस एल नरसिम्हन ने उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई है। ठीक है, तो ये आप जरूर याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तेलंगाना के नए लगातार दूसरे बार सीएम कौन बन गए हैं? के चंद्रशेखर राव। देखिए दोस्तों तेलंगाना की बात हो रही तो आपको पता है तेलंगाना भारत का उनतीसवां राज्य बना था। आंध्र प्रदेश से अलग होकर 2 जून 2014 में तेलंगाना का गठन हुआ था। ठीक है, 2 जून 2014 को तेलंगाना की राजधानी क्या है? हैदराबाद, और वर्तमान गवर्नर है ई एस एल नरसिम्हन। ठीक है दोस्तों, 5 राज्यों में जो विधानसभा चुनाव हुए हैं तो वो आप जरूर याद रखिएगा। एक एक फैक्ट जो मैं आपको बता रहा हूँ आपके एग्जाम, आगामी एग्जाम्स में पूछा जाएगा। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट।
मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बनेंगे? देखिए दोस्तों, मध्य प्रदेश के नए सीएम बनेंगे अब कमलनाथ, ठीक है, ऑप्शन बी। इससे पहले शिवराज सिंह चौहान थे। तो आपको बताया कि मध्य प्रदेश टोटल 230 विधानसभा सीटें हैं, ठीक है, 230 विधानसभा सीटें हैं, जिसमें से 114 सीट मिली है कांग्रेस को, जबकि बीजेपी को मिली है 109 सीट, ठीक है। तो अब ये कांग्रेस की सरकार बनेगी, कमलनाथ हो गए नए मुख्यमंत्री। और मध्य प्रदेश के वर्तमान गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल हैं। मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल है, ठीक है दोस्तों। तो मध्य प्रदेश के नए सीएम बन जाएंगे कमलनाथ। दोस्तों कमलनाथ जो छिंदवाड़ा से, मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले से लगातार 9 बार सांसद थे, तो ये आपको इनका जिला भी याद रखना है, ठीक है। लगातार 9 बार सांसद है छिंदवाड़ा से कमलनाथ, अब नए सीएम होंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ हमें लाया मोटिवेट करने के लिए एक लाइक जरूर करें, फटाफट एक लाइक कर दें दोस्तों। इस वीडियो को अपने सभी मित्रों के साथ शेयर करें जो भी आपके फ्रेंड्स गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। क्वेश्चन 5 है, कौन वरिष्ठ राष्ट्रमंडल फेंसिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय हैं? तो यह दोस्तों भवानी देवी, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, भवानी देवी हैं ये, ठीक है। तो आपको याद रखना है, वरिष्ठ राष्ट्रमंडल फेंसिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए? भवानी सिंह, भवानी देवी, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 6 है, 6 गोल्ड मेडल जीतकर महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप के इतिहास में निम्नलिखित मुक्के-, मुक्केबाजों में से कौन सबसे सफल मुक्केबाज बनी है? तो बन गए दोस्तों एम सी मैरी कॉम, ठीक है, ऑप्शन डी। क्वेश्चन सेवेंथ है, यूनिसेफ द्वारा भारत के उत्तर पूर्व क्षेत्र के पहले युवा पक्षकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यूनिसेफ दोस्तों, यानी यूनिसेफ का फुल फॉर्म होता है U N I C E F. इसका फुल फॉर्म क्या है? देखिए दोस्तों, इसका full form United Nations International Children Emergency Fund, ठीक है, यूनिसेफ। तो यूनिसेफ का दोस्तों नया जो पहले उत्तर पूर्व क्षेत्र के पहले युवा पक्षकार में नियुक्त किया गया है, ये किया गया है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नाहिद आफरीन को, ठीक है, ऑप्शन बी नाहिद आफरीन को। ये असम की मशहूर गायिका हैं, ठीक है। और दोस्तों यूनिसेफ की बात करें तो स्थापना हुई थी 11 दिसंबर 1946 को। यूनिसेफ को हिंदी में कहते हैं दोस्तों संयुक्त राष्ट्र बाल कोष। यूनिसेफ का हेडक्वार्टर याद रखिएगा, पूछ लेता है, न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर है। 11 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को इसकी स्थापना हुई थी। तो यूनिसेफ द्वारा भारत के उत्तर पूर्व क्षेत्र के पहले युवा पक्षकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? नाहिद आफरीन को। क्वेश्चन एट है दोस्तों, बारहवीं एशिया प्रशांत स्क्रीन अवार्ड्स में F I A P F पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है नंदिता दास को, ठीक है। देखिए ये फिल्म निर्माता है नंदिता दास को ब्रिस्बेन में बारहवें एशिया प्रशांत स्क्रीन पुरस्कार में F I A P F पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ऑप्शन है नंदिता दास। क्वेश्चन नाइन्थ है दोस्तों, इंटरपोल के अध्यक्ष रूप में निम्नलिखित में से किसे नियुक्त किया गया है? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इंटरपोल के नए अध्यक्ष बन गए हैं किम जोंग यांग, ठीक है, option C Kim Jong Yang. Interpol क्या है ये? देखो दोस्तों, इंटरपोल का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन, जैसे कि इसका नाम से स्पष्ट है ही समझ गए होंगे, इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है ये। इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों 1923 में, इंटरपोल की स्थापना हुई थी 1923 में। इंटरपोल का हेडक्वार्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, लियोन फ्रांस में है, ठीक है। इंटरपोल का हेडक्वार्टर लियोन फ्रांस में। देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पे एक बता दें, कंफ्यूज मत होइएगा आप, जो वर्ल्ड बैंक है, विश्व बैंक, उसके जो वर्तमान चेयरमैन है वो है Jim Yong Kim, Jim Yong Kim, जबकि इंटरपोल के चेयरमैन है किम जोंग यांग, ठीक है, किम जोंग यांग, जबकि वर्ल्ड बैंक के जिम योंग किम। ये आप नोट कर लीजिए, कंफ्यूज मत नहीं होना है आपको, ठीक है, ये आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित व्यक्ति में से कौन भारत के सबसे अमीर रियल एस्टेट कारोबारी हैं? दोस्तों एमपी ढोला, एमपी, ठीक है, ऑप्शन बी एमपी, तो याद रखिएगा, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर इलेवन दोस्तों, radio Kashmir times of peace and war किताब किसने लिखी है? तो दोस्तों radio Kashmir times of peace and war लिखी है डॉक्टर राजेश भट्ट ने, ऑप्शन सी। ठीक है, देखिए पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास राज्य मंत्री, प्रधानमंत्री कार्यालय में राज्य मंत्री, कार्मिक और लोक शिकायत पेंशन जो परमाणु ऊर्जा अंतरिक्ष राज्य मंत्री जो हैं जितेंद्र सिंह ने 20 नवंबर को नई दिल्ली में डॉक्टर राजेश भट्ट द्वारा लिखित radio Kashmir in times of peace and war, जो कि कश्मीर शांति और समृद्ध युद्ध काल में नामक पुस्तक का विमोचन किया है, ठीक है, तो याद रखिएगा आप। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ दोस्तों, निम्नलिखित टेनिस खिलाड़ी में से किसने एटीपी वर्ल्ड टूर फाइनल दो अठारह अपने नाम किया? तो ये किया दोस्तों अलेक्जेंडर जेवरव ने, ठीक है, ऑप्शन सी। ये लंदन में आयोजित हुई थी। एटीपी वर्ल्ड टूर फाइनल का खिताब अलेक्जेंडर जेवरव ने जीत लिया है और अलेक्जेंडर जेवरव ने विश्व नंबर एक नोवाक जोकोविच को सीधे सेट में हराया था। इन्होंने नोवाक जोकोविच को हराकर जीता है। क्वेश्चन थर्टीन है दोस्तों, I B S F billiards दो अठारह खिताब निम्नलिखित में से किसने जीता है? तो ये जीता है दोस्तों पंकज आडवाणी, ठीक है, भारत के दिग्गज क्यू खिलाड़ी पंकज आडवाणी ने आई बी एस एफ विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप के लंबे और अपने दोनों प्रारूपों खिताब को रिकॉर्ड को चौथी बार अपने नाम किया है पंकज आडवाणी। क्वेश्चन फोर्टीन है, नवंबर दो अठारह में आयोजित आम चुनावों में फिजी के प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो फिजी के नए प्रधानमंत्री बन गए दोस्तों फ्रैंक बैनी मराना, ठीक है, फ्रैंक बैनी मरामा। देखिए दोस्तों वर्ष 2006 के बाद फिजी में दूसरी बार आम चुनाव प्रधानमंत्री फ्रैंक बैनी मरामा ने जीत दर्ज की है और 18 नवंबर को अपने नतीजों में बैरी मरामा की पार्टी फिजी फर्स्ट ने करीब 50 फीसदी वोट हासिल किए हैं। तो नवंबर 2018 में आयोजित आम चुनावों में फिजी के नए प्राइम मिनिस्टर के रूप में किसे चुना गया है? फ्रैंक बैरी मरामा।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस व्यक्ति ने पटना हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी न्यायमूर्ति ए पी शाही। ठीक है, ऑप्शन सी न्यायमूर्ति ए पी शाही। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस व्यक्ति ने मालदीव के सातवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए इब्राहिम मोहम्मद सोलिह। मालदीव के सातवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ किसने ली है? इब्राहिम मोहम्मद सोलिह। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। क्वेश्चन सेवनटीन है, I T T F challenge बेल्जो सट्रक बेलारूस ओपन में कांस्य पदक जीतने वाले भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी का नाम बताएं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों Manav Thakkar, option B. Question eighteen दोस्तों, गूगल कंपनी के क्लाउड विभाग का नेतृत्व करने वाले भारतीय का क्या नाम है? थॉमस कुरियन। ठीक है, ऑप्शन सी, गूगल कंपनी के क्लाउड विभाग का नेतृत्व करने वाले भारतीय थॉमस कुरियन। क्वेश्चन नाइनटीन है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से किसे यूनिसेफ इंडिया के युवा राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? नियुक्त किया गया दोस्तों हिमा दास को। ठीक है, ऑप्शन सी मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भारतीय धावक हिमा दास को यूनिसेफ इंडिया का युवा राजदूत नियुक्त किया गया है। और युवा राजदूत के रूप में हिमा जो है बच्चों के अधिकारों और आवश्यकताओं के बारे में जागरूकता बढ़ाने और बच्चों और युवाओं को सही निर्णय लेने में मदद करेंगी। तो यूनिसेफ इंडिया का युवा राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? हिमा दास। ठीक है, भारतीय धावक हिमा दास को। क्वेश्चन ट्वेंटी दोस्तों, नीति आयोग द्वारा बनाई गई हिमालयी राज्य क्षेत्रीय परिषद के अध्यक्ष रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किया गया दोस्तों डॉक्टर वी के सारस्वत को। ठीक है, ऑप्शन डी। देखो दोस्तों, भारतीय हिमालयी क्षेत्र के सतत विकास को सुनिश्चित करने के लिए नीति आयोग ने हिमालयी राज्य क्षेत्रीय परिषद का गठन किया है। ठीक है, हिमालय स्टेट रीजनल काउंसिल का गठन किया है। हिमालयी राज्य क्षेत्रीय परिषद की अध्यक्षता नीति आयोग के सदस्य जो डॉक्टर वी के सारस्वत की अध्यक्षता में होगी। ठीक है, अब यहाँ पे नीति आयोग की बात हो रही थी, नीति आयोग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा था। नीति आयोग का फुल फॉर्म सबसे पहले याद रखिएगा, national institution for transforming India. ठीक है, एन आई टी आई, इसका फुल फॉर्म क्या है? National institution for transforming India. इसकी स्थापना दोस्तों एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को योजना आयोग के स्थान पर। नीति आयोग का जो अध्यक्ष होता है भारत का प्रधानमंत्री होता है, वर्तमान में मोदी जी हैं। नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष तो डॉक्टर राजीव कुमार। नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष थे डॉक्टर अरविंद पनगढ़िया। ठीक है, और नीति आयोग के जो वर्तमान में सीईओ हैं वो अमिताभ कांत। ठीक है, मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन है नीति आयोग के वर्तमान में? अमिताभ कांत हैं। क्वेश्चन ट्वेंटी वन है, I B S F world billiards championship किसने जीती है? जीती दोस्तों पंकज आडवाणी। ठीक है, option C Pankaj Advani. Question twenty two है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिका के अपील कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है?
किया गया दोस्तों नियोमी राव को, ठीक है, ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी। अमेरिका के राष्ट्रपति जो दोस्तों डोनाल्ड ट्रंप ने खाली पड़े जज के पद पर नियुक्ति के लिए भारतीय मूल के नियोमी राव को नामित किया है और यह पद अपील कोर्ट के जज ब्रेट कैवनाथ की सुप्रीम कोर्ट में नियुक्ति के बाद से खाली था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन ट्वेंटी थर्ड है दोस्तों, एमनेस्टी इंटरनेशनल ने हाल ही में निम्नलिखित में से किस शख्स से अपने द्वारा दिए गए उच्चतम सम्मान को वापस ले लिया? तो इसका करेक्ट आंसर आएगा दोस्तों option D, Aung San Suu Kyi, ठीक है, आंग सान सू की। इसमें से किसे भारत के प्रतिस्पर्धा आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अशोक कुमार गुप्ता को, ठीक है। भारत के प्रतिस्पर्धा आयोग के नए अध्यक्ष बन गए अशोक कुमार गुप्ता। तो दोस्तों top 25 current affair general awareness question. इस वीडियो आपको पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, इस वीडियो को शेयर करें अपने सभी दोस्तों के साथ। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और आप यदि पूरा क्वेश्चन सॉल्व किए हैं तो प्लीज़ अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में सबमिट करें। और आपको नेक्स्ट किस टॉपिक की वीडियो चाहिए दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दें, ठीक है। इस वीडियो को शेयर करके चैनल को Subscribe जरूर कर लें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।